Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR once again today. तो इस वीडियो में HDFC BANK LIMITED का टेक्निकल सेटअप कवर करने जा रहा हूं। Let's see कि यहां पर आज जो तीन परसेंट की तेजी आई है वो कितना बड़ा पुल बैक क्रिएट कर सकती है या फिर कोई रिवर्सल के चांसेस भी इस स्टॉक में नजर आ रहे हैं। तो अभी कुछ दिन पहले HDFC BANK के ऊपर भी मैंने वीडियो पोस्ट करी थी, आपको वहां पर एक पैटर्न जो ऑब्जर्व हो रहा था वो आपको दिखाया था, समझाया था कि देखिए उसके बाद में क्या कुछ हो सकता है। देखेंगे चार्ट्स पर क्या सिचुएशन है। पहले जरा नजर डाल लेते हैं। देखिए 1725 के जो 52 वीक हाई है एटीन्थ ऑफ अक्टूबर 2021 के, वो अभी तक ब्रेक नहीं हुए। 1271 के जो 52 वीक लो है सेवनटीन्थ ऑफ जून 2022 के, वो अभी भी बेस की तरह इंटैक्ट है। 60% की हैवी डिलीवरी परसेंटेज दिखाई दे रही है। इनफैक्ट जब भी गिरावट हुई है इस स्टॉक ने इनफैक्ट टॉप 10 जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं वहां पर परसेंटेज ऑफ डिलीवरी हमेशा बढ़ती हुई दिखाई देती है। Now let's come on to this HDFC BANK. याद रखिएगा लास्ट के वीडियो में मैंने ये पैटर्न आपके सामने शेयर किया था जिसको हम लोग कहते हैं rising wedge pattern. And I think nineteenth of October की वो वीडियो थी जो मैंने पोस्ट करी थी HDFC BANK पे। यहां पर इस कैंडल के ऊपर उस वक्त HDFC BANK था और उसके बाद देखिए क्या सिचुएशन हुई है, क्योंकि राइजिंग वेज पैटर्न जो होता है उसका जो रिजल्टेंट होता है वो एक ब्रेकडाउन के तरीके से आता है। तो आप देखिए जब इस ट्रेंड लाइन को यानी कि नीचे ग्रीन लाइन को सपोर्ट को ब्रेक किया इस स्टॉक ने तो एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। इनफैक्ट अभी जो रिसेंट में एक स्विंग हाई लेवल था 1541 का, वहां से अगर आप मेजर करेंगे तो मैंने इन्फो लाइन भी यहां पे मार्क करी है, 11% से ज्यादा का ज्यादा की गिरावट यहां पर HDFC BANK के अंदर देखने को आपको मिली है प्रीवियस दो हफ्तों के अंदर। तो एक बड़ी मेजर कट यहां पर देखने को मिला है। अब देखिए अगर स्विंग लो की बात करें तो मेरे ख्याल से यहां पर एक कंसीडरेबल गिरावट हो चुकी है, ये पैटर्न भी सेटिस्फाई हो गया है और अब जो ये बुलिश एनगल्फिंग कैंडल आज बनी है माइट भी इसके बाद में आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम बाय साइड में देखने को आ, मिल जाए। और because क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो भी प्रीवियस डे से अच्छे खासे आए हैं, तो मैं समझता हूं कि शायद यहाँ पर सेलर्स का जो इंटरेस्ट है वो काफी हद तक कम हो गया होगा एंड कंट्रोल बायर्स के हाथ में डेफिनेटली आता हुआ नजर आ रहा है। अब हम लोग ये तो बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल हो गया कि टेक्निकली किस तरीके से इस स्टॉक ने रिएक्ट किया है। यहाँ पर देखिए एक रेंज मैंने डिफाइन करी थी अगर आप देख पा रहे हैं, एंड ये जो रेंज थी ये एक्चुअली में प्रीवियसली भी एक रेजिस्टेंस का काम कर रही थी एंड फर्दर भी इसी रेंज ने इस स्टॉक के अंदर एक बड़ा सेल ऑफ लाया है। यानी कि जब तक ये रेंज नहीं निकलेगी तब तक आपको कोई बड़ा मोमेंटम यहाँ पर अपसाइड के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। अब ये रेंज क्या है इसको भी देख लेते हैं। अपसाइड के अंदर 1541 के लेवल्स हैं, ये वाले जो रेजिस्टेंस लेवल है। अभी सपोर्ट लेवल जो है इसको भी मैं मार्क कर देता हूं, तो ये आपके सामने जो आ रहे हैं देखिए 1510 के आसपास आते हुए नजर आ रहे हैं। 1510 के ये 15, ये जो लो लेवल्स है इस रेंज के अंदर।
जब तक स्टॉक रहेगा, जब भी इसको टेस्ट करेगा, ये बार बार नीचे की तरफ सेल साइड में आता हुआ दिखाई देगा। एंड जब तक मोमेंटम के साथ में ये पूरी रेंज क्लियर नहीं हो जाएगी तब तक यहाँ पर कोई फर्दर बड़े मूव्स या फिर नया 52 वीक हाई आपको नहीं देखने को मिल सकता है। तो हमें इंतजार करना है इस रेंज का। एंड बिफोर that आपके पास में बहुत अच्छे मौके हैं कि आप इसके अंदर एक शॉर्ट टर्म की ट्रेड बना सकते हैं, जिस तरीके से अभी का चार्ट पैटर्न है। देखिए एक बार ये लेवल अगर क्लियर हो जाते हैं जो एक रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं, ये वाले लेवल्स, ठीक है, 1440 के ये लेवल्स अगर अपसाइड में निकल जाते हैं देन डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि ये जो लाइन आप एक्सटेंड करेंगे इस लाइन तक के टारगेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो हमारे पास में जो टारगेट्स आ रहे हैं वो नियर अबाउट हमारे पास में 1500 रुपीज तक के आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अगर ये लेवल निकाल देता है फोर्टीन फिफ्टी, फोर्टीन फोर्टी का एक्चुअली में, तो target would be 1500 rupees for HDFC bank. और इस पर्टिकुलर सिचुएशन में यहाँ पर थोड़ा बहुत कूल ऑफ होके अगर कंसोलिडेट करता है तो इस बार, क्योंकि देखिए इस अटेम्प्ट के, इस रेंज को निकालने के लिए ये नियर बाय टाइम फ्रेम में अगर आप देखेंगे तो ये तकरीबन थर्ड अटेम्प्ट नहीं फोर्थ अटेम्प्ट होगा कि इसको क्रॉस करने की कोशिश करेगा। तो हो सकता है कि ये इस बार इसको भी क्रॉस करता हुआ नजर आए। तो 1500 के टारगेट के लिए 1440 के निकलने के बाद, यानी कि 1440 would be the buy price, आप यहां से पोजीशंस बना सकते हैं। 1440 के ठीक नीचे बहुत ज्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं है, इन लेवल्स के आसपास आपको सपोर्ट बनाना चाहिए जो आज की क्लोजिंग प्राइस है। तो 1421 का स्टॉप लॉस के साथ में आप यहां पर पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं। तो ऑल टुगेदर अगर आप देखेंगे वन इस टू थ्री का रिस्क टू रिवॉर्ड बैठेगा शॉर्ट टर्म के अंदर, और जो बहुत सेफ साइड में आपको आता हुआ नजर आ सकता है। तो I think ये एक बेस्ट सिनेरियो होगा कि इस पुल बैक के अंदर जो यहाँ पर क्रिएट हुआ है आज की तारीख में एक बड़ा पुल बैक आपको देखने को मिल रहा है, ये स्टॉक फर्दर और ऊपर जाए 1500 के लेवल को टच करता हुआ नजर आ जाएगा। आरएसआई के हिसाब से देखेंगे तो आरएसआई के लेवल जो है that is not so convincing कि हम लोग यहाँ पर फ्रीली कोई ट्रेड बना लें, बट डेफिनेटली जो डाइवर्जेंस है that is seems to be कि भाई अभी इस स्टॉक के अंदर और फर्दर अपमूव यानी कि और फर्दर हेडरूम की गुंजाइश है जो यहाँ पर दिखाई दे रही है। एंड अगर देखिए वॉल्यूम्स का मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है, अभी यहाँ पर ग्रीन वॉल्यूम्स आने शुरू हुए हैं तीन कैंडल्स के बाद में। इनफैक्ट अगर आप इसको छोड़ दीजिए जो बहुत छोटी कैंडल थी, आप टोटल देखें तो तकरीबन पांच ट्रेडिंग सेशन से स्टॉक लगातार गिरावट के अंदर है। तो जब भी ग्रीन वॉल्यूम आते हैं एक बड़े कैंडल के साथ में, याद रखिएगा ये भी प्राइस एक्शन का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंडामेंटल है, तो जनरली दो बार जो बनते हैं वो कॉन्जिक्यूटिवली बड़े साइज के होते हैं, यानी कि अगली ग्रीन कैंडल भी अगर बनी तो हो सकता है वो बड़े बार के साथ बने, यानी कि बड़े वॉल्यूम्स के साथ आए। और अगर ये ऐसा हो जाता है देन डेफिनेटली जो रेजिस्टेंस लेवल मैंने अभी यहां पर मार्क करे हैं 1440 के, ये आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पर क्रॉस होते हुए दिखाई देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको यहां पर और कुछ दिखाता हूं कि प्रीवियसली ऐसा कब हुआ था। तो अब देखिए यहां पर लेट्स सपोज हम लोग समझने की कोशिश करते हैं।
जैसे हमारे पास में ये एरियाज आ रहे हैं, ये देखिए, फाइन, देखिए यहाँ पर देखिए इस पर्टिकुलर एरिया पर लगातार यहाँ पर सेलिंग प्रेशर था, ठीक है, ये लगातार सेलिंग प्रेशर था। उसके बाद में वॉल्यूम्स आए, वॉल्यूम्स आए ग्रीन कलर में प्रीवियस कैंडल से ज्यादा, प्रीवियस बार से ज्यादा एक्चुअली में, ठीक है। अब क्या हुआ कि देखिए इस पर्टिकुलर पॉइंट पर थोड़ा सा मैं इसको जूम इन करता हूं तो आपको और अच्छी तरह समझ में आएगा इस पर्टिकुलर एरिया पर हुआ क्या है कि ये देखिए यहां पर एग्जॉस्ट सेलर्स हुए हैं, यहां पर पूरी तरीके से सेलर्स एग्जॉस्ट हो गए, लेकिन हर एक स्मॉल कैंडल यहां पर प्राइस डिफरेंस नहीं लेके आ पाई। जब इस पर्टिकुलर बार के ऊपर बायर्स ने सेलर्स को एग्जॉस्ट किया, यहां पर आप देखिए लगातार सेलिंग हो रही थी, इस पर्टिकुलर कैंडल पर आकर बायर्स ने कंट्रोल अपने हाथ में लिया और ये वाले वो वॉल्यूम बार्स हैं। उसके बाद आप देखिए कि वॉल्यूम भले ही रिड्यूस हो गए लेकिन प्राइस का डिफरेंस नहीं आ पाया। अदरवाइज आप देखिए यहां पर कितने जबरदस्त गैप क्रिएट हो रहे थे, ये देखिए यहां पर कितने जबरदस्त तरीके से मार्केट जो है नीचे की तरफ आ रहा था हर एक सिमिलर वॉल्यूम पर या फिर हर एक बढ़ते हुए वॉल्यूम पर। अब यहां पर उल्टा सिचुएशन हो गई कि जब बायर्स ने कंट्रोल अपने हाथ में लिया तो शॉर्टर वॉल्यूम्स पर भी यहां पर जो प्राइस है वो नीचे इस लो लेवल के नीचे नहीं जा पाया एंड इसी इसी एरिया में होवर करते हुए अब वापस से एक नया यहां पर इन्होंने स्विंग हाई लगाया जो बेसिकली इस पर्टिकुलर एरिया से हाई हाई था। तो अगर देखिए वॉल्यूम्स की हम लोग पर्टिकुलर बात करें, वॉल्यूम्स को हम लोग थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करें तो वॉल्यूम्स के अंदर दो कॉन्सेक्यूटिव कैंडल्स बहुत ज्यादा मैटर करती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर लीजिए, देखिए इस पर्टिकुलर कैंडल पर सेलिंग प्रेशर था और ये थे इसके वॉल्यूम बार्स। अगली पर्टिकुलर कैंडल पर आप देखिए बायर्स ने पूरी तरीके से कंट्रोल अपने हाथ में लिया एंड प्रीवियस कैंडल से वॉल्यूम भी बहुत हाई आते हुए दिखाई दिए, लेकिन उसके अगले दिन अगर आप देखें वॉल्यूम्स कम हो गए ग्रीन साइड में, लेकिन जबरदस्त तरीके से प्राइस वेरिएशन आपको यहां पर देखने को मिला। तो ये जो प्राइस वेरिएशन है this is basically something which you need to analyse कि अगर छोटे वॉल्यूम्स भी आ रहे हैं तो भी प्राइस के अंदर बड़ा डिफरेंस हो सकता है अगर वहां पर सेलर्स एग्जॉस्ट हो जाएं। और यहां पर सिचुएशन एग्जैक्टली वही क्रिएटेड है कि लगातार सेलिंग होते होते यहां पर आकर सेलर्स अगर एग्जॉस्ट हो गए हैं तो अगली बार जो होगी वॉल्यूम का वो बड़ा बने या फिर छोटा बने, लेकिन ग्रीन में बनना जरूरी है। अगर ग्रीन कलर का बार बना it means green candle बनी, तो यहां पर एक बड़ा वेरिएशन आपको प्राइस के अंदर देखने को मिल सकता है ग्रीन साइड में। I hope ये पॉइंट आप समझ पा रहे हो क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्राइस एक्शन के रिलेशन में अगर आप देखेंगे। एंड फर्दर इसी पॉइंट से आपको एक पुल बैक या फिर एक शॉर्ट टर्म में रिवर्सल देखने को मिल जाए जो इस स्टॉक को फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज की रेंज में ले जाए। तो ये ऑल टुगेदर एक टेक्निकल सेटअप के हिसाब से बाइंग साइड में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर इस स्टॉप लॉस के साथ में जो मैंने यहाँ पर आपको बताया उसके साथ में आप यहाँ पर पोजीशंस बना सकते हैं और इस स्टॉक के अंदर भी एक बहुत अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिल जाएगा। फर्दर देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बार फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी लगा के दिखाना चाहता हूँ कि अगर हम लोग ये लो लेवल से और ये जो हाई लेवल्स हैं, स्विंग हाई लेवल्स हैं, यहाँ तक अगर हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाते हैं तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इस स्टॉक ने इस स्टॉक ने देखिए यहाँ पर एक्चुअली में फिफ्टी परसेंट की रिट्रेसमेंट को निकाल दिया था इस वाले लेवल को एंड then 61.8 परसेंट ये वाले जो लेवल है 61.8 परसेंट के लेवल से इसको भी यहाँ पर इसने टेस्ट कर दिया था। लेकिन एग्जैक्टली यहाँ से सपोर्ट मिला तो इतना जबरदस्त मोमेंटम आया कि 50 परसेंट की रिट्रेसमेंट जोन जो चौदह सौ सात रुपए की है वो वापस से रिक्लेम हो गए। तो जब तक 50 परसेंट इंटैक्ट है तब तक हम लोग यहाँ पर डेफिनेटली पोजीशन बना के बैठ सकते हैं या फिर एक नई पोजीशन बना सकते हैं। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट से भी दिखाई दे रहा है कि ये जो गिरावट आई थी 100 परसेंट के लेवल से वो कहीं ना कहीं 50 परसेंट पर आकर रुक गई है। यहाँ पर 50 परसेंट के लेवल को रिस्पेक्ट दी जा रही है और आप 1407 रुपए का भी एक स्टॉप लॉस मान सकते हैं, क्योंकि जब तक ये इंटैक्ट है तब तक यहाँ पर मोमेंटम यही इसी टाइप का रहेगा कि स्टॉक प्राइस को ऊपर की तरफ लेके जाए। तो I think ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है फिबोनाची के हिसाब से जो यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस वीडियो में देखिए फिलहाल इतना ही। ये है technical setup about HDFC bank. I think आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों यहाँ पर रिकमेंडेशन ऑफ बाइंग अब बनाई जा सकती है इस राइजिंग वेज पैटर्न के सक्सेसफुली सेटिस्फाई होने के बाद में एक रिवर्सल आने की उम्मीद है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मैं मिलूंगा बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.